नमस्ते बच्चों, अब हम तुम कब जावो के अद्धी नामक पाढ़ का दूसरा फाग पढ़ने जा रहे हैं। पहले फाग में हमने देखा कि लेखर के खर में जो अद्धी आया था, वह एक नहीं दो दिन से उसके खर में अरह रहे थे। अब देखिए अगला पारग्राफ, तीसरे दिन की सुबख तुमने मुझसे कहा, मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूं। Means, on the third day morning, you told me, मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूं। I want to give clothes to washerman, ये आखात अब प्रत्याशित था और उसकी चोट मारमिक थी। तुमारे सामिप की वेला एकायक योम रबर की तरह खिंच जाएगी, इसका मुझसे अनुमान न था। पहली बार मुझसे लगा की, अधिधी सदेव देवदा नहीं होता, वो मानव और थोड़े अम्शों में राक्षस भी हो सकता ही। So here, in this paragraph, the author says that ये आखात अप्रत्याशिद्धा आवरस की चोट मारमिक थी। That means, when the guest said that, I want to give my address to a washerman, then this was an unexpected shock for me. And तुमारे सामी भी की वेला, एका एक यो रबबर की तरह खिंच जाएगी, इसका मुझसे अनुमान न था। Means, I never thought that, the duration of your presence will be pulled like a rubber. Okay, then पहली बार मुझसे लगा की, अदिधी सदेव देवदान ही होता, वो मानव और थोड़े अम्षव में राक्षस भी हो सकता है। So he said that, for the very first time, I felt that the guest is not always a god. Sometimes he is a human and rarely he will be a demon also. So children, the meaning of this sentence is, Indian culture treats guest like god. That is why it is being said that, अदिधी देवो भवा। But this kind of guest cannot be treated as god and they should be considered as demon. Okay, then, किसी लोंडरी पर देदेते है, जल्दी थु जाएगे, मेने कहा। But when the guest said that, I want to give my costume to a washerman, then what did I say? I said that, किसी लोंडरी पर देदेते है, that means, Give to any laundry, आम जल्दी धु जाएगे, means you will get it back fast. Okay, then मन ही मन एक विश्वा स्पल रहा था कि, तुमें जल्दी जाना है। Okay, so here, the author said that, the only reason behind this suggestion was, there was a hope in my mind, that you have to leave soon. Okay, then, कहा है लोंडरी? The guest asked me that, where is the laundry? Then, चलो, चलते है. मेने कहा, और अपनी सहच बनियन पर आपचारिक कुर्ता डालने लगा. That means, I said, okay, go, let's go to the laundry. Then मेने कहा, I said, अपनी सहच बनियन पर आपचारिक कुर्ता डालने लगा. Then, after that, I started wearing आपचारिक कुर्ता, means formal dress, means formal shirt. Then, कहा जा रही ही? पक्नी ने पुछा. Means, when my wife saw that I was wearing shirt, my wife, he asked me that, कहा जा रही? Means, where are I going? इनके कपड़े लोंट्री पर देने है. So, I replied, and he has to give his dress to laundry. मेरी पत्नी की आँखे? यह का एक बड़ी-बड़ी हो गई? आज से कुछ बर्स पोर, उनकी ऐसी आँखें देख, मैंने अपने अकेले पन की यातरा समाप्त कर, बिस्तर खोल दिया था. पर अब, जब वे ही आँखें बड़ी होती है, तो मन छोटा होने लगता है. वे इस आशंका और ठाई से बड़ी हुई थी कि, आदि थी आथिक दिनों टहरेगा. So, here it says that, मेरी पतनी की आँखें में का एक बड़ी बड़ी हो गई. That means, when she heard my reply, then suddenly, her eyes became big. That means, she was shocked. Okay, आज से कुछ बर स्पूर, उनकी ऐसी आँखें देख मेने अपने अकेले पन की यातरा समाप्त कर, बिस्तर खोल दिया था. So, here the author said that, before few years, when I saw her big eyes, okay, I entered my lonely journey. That means, because of the beauty of her eyes, I decided to marry her. Okay, then, पर आप जवे ही आँखें बड़ी होती हे, तो मन छोठा होने लगता हे. But now, when again her eyes became big, then the mind starts getting small. That means, I was disappointed, because, वेस आशंका और भाइसे बड़ी हुई थी की, अधि थी, अधिक दिनों तहरेगा. Because, it says that, now her eyes are big, due to one fear, that the guest will stay here more days. See the next paragraph. और आशंका अंदर मोल नही थी, अधि थी, तुम जान ही रही. लोंट्री पर दिये कपड़े धुल कर आ गए, और तुम यही हो. तुमारे भरकम श्रियर से सल्वटें पड़ी चादर बदली जा चुकी, और तुम यही हो. तुमें देखकर फूट पड़ने वाली मुस्कराहट धीरे धीरे फीकी पड़कर अब लुप्त हो गई है. तहाकों के रेंगिन गुबारे, जो कल तक इस कमरे के आकाश में उड़ते थे, आप दिखाई नहीं पड़ते. बाचत की उचलती हुई गेंद, चर्चा के ख्षेतर के सभी कोनलों से टपे खाकर, फिर सेंटर में आकर चुप पड़ी है. अब इसे न तुम हिला रहे हुँ, न में. कल से मैं उपन्यास पड़ रहा हुँ, और तुम फिल्मी पत्रिगा के पन्ने परट रहे हुँ. सब्दों का लेंदेन मिट गया और चर्चा के विशई चुप गये. परिवार, बच्चे, नौकरी, फिल्म, राचनीती, रिष्टेदारी, तबादले, पुराने दोस्त, परिवार नियोजिन, महंगाई, साहित्य और यहां तक की आंख मार मार कर हमने पुरानी सब्दों का भी जिक्र कर लिया, और अब एक चुपी है, सोहार्थ अब शनेशनी बोरियत में रूपांदिर्थ हो रहा है, भावनाई गालियों का सुरूप ग्रहन कर रही है, पर तुम जा नहीं रहे, किस आदरशी गोंद से तुमारा विक्तित्व यहां चिपक गया है, म कब जाओगे अधित्वी? So in the last paragraph, we saw that when the author told his wife that they are going to give the clothes of gust to laundry, her eyes became big due to one fear, and now he says that our आशंका निर्मूल नही थी, that means the fear which made my wife's eyes big, that was not baseless, okay, then तुम जा नही रहे, So I guess you are not going, laundry पर दिये कपडे धुल कर आगे, आर तुम यही हो, that means you got all those dress back from laundry, still you are here, तुमारे भरकम शरेर से सलवतें पड़ी चादर बदली चाचुकी, आर तुम यही हो, so here he said that the sheet which was wrinkled due to your body weight was replaced, still you are here, तुमें देखकर, फूट पढ़ने वाली मुस्कराहट धीरे धीरे फीकी पढ़कर आप लुप्त हो गई है, इसका अर्थ ए है कि पहले हम तुमें देखकर मुस्कराते थे, लेकिन आप वो मुस्कराहट हमारे चेहरे से बिलकुल गायब हो गई, that means now we are not happy with your presence, तुमें देखकर के रेंगिन गुबारे, जो कर तक इस कमरे के आकाश में उड़ते थे, आप दिखाई नहीं पड़ते, so here the author said that till the last day we acted in front of you as we are happy with your presence, that is why we shared jokes, we laughed but all those colorful balloons of laughter flying in the sky of this room is disappeared now, that means now there are no jokes, there are no laughter, then बाचित की उचलती हुई गेंद, चर्चा के ख्षतर के सभी कौनलों से टपे खाकर, फिर सेंटर में आकर चुपडी हे, so it says that till last day we discussed about so many topics but now topics are over, so the author said about in a sarcastic manner that the bouncing ball of conversation has hit each and every corners of topics and now it lies in the center of the room, okay, then अब इसे न तुम हिला रहे हू न मे, now neither you nor me is throwing that ball, that means now we both are not talking each other, कल से में उपन्यास पड़ रहा हूं आर तुम फिल्मी पत्रिका के पन्ने पलट रहे हू, so now the author said that even though we are in the same room, now we don't talk, okay, so I am reading novels and you are turning the pages of film magazines, then सब्दों का अलें देन मिट गया और चर्चा के विशे चुगया, that means now the verbal transactions are over as there are no more topics to discuss, okay, then परिवार बचे, नौकरी, फिल्म, राचनीदी, रिष्टेदारी, तबादली, पुराने दोस्त, परिवार नियोजन, महंगाई, साहित्य और यहां तकी आंख मार मार कर हमने पुराने प्राइमिकावं का भी जिक्र कर लिया और अबेक चुपी हे, so it says that within the last two days we have discussed about various topics like family, then बचे चिल्रन, then नौकरी, जोब, then film, about films, then राचनीदी, about politics, then रिष्टेदारी, about relations, then तबादले, about the transfer, then पुराने दोस, we discuss about old friends, then परिवार नियोजन, so we discuss about family planning, then महंगाई, so we discuss about inflation, then साहित्य, we discuss about literature, और यहां तकी आंख मार मार कर हमने पुराने प्राइमिकावं का भी जिक्र कर लिया, so here he said that even we discuss about old girlfriends also, and now दल से silence, okay, then सहार्थ, अप्षनेशने बोरियत में रूपांधिरत हो रहा है, means slowly the friendship is turning into boredom, okay, then भावनाए, गालियों का सुर्यू ग्रहन कर रही है, पर तुम जा नही रहे, that means now the thoughts about you turn into abuses, okay, still you are not going, okay, means here the other said that we don't know that which invisible glue stuck you here, that means why you are not going from here, or why you are staying here, then बार बार ये प्रस्ट उड रहा है, तुम कब जाओ के अध्धि, means after saying this much, he said that this question repeatedly arises in my mind, that when will you leave, guest.